हेलो दोस्तों, मैं हूं टेक गुरु वेदांश और आज हम networking में जो कमांड यूज करते हैं networking की स्पीड चेक करने के लिए, उसका मैक एड्रेस चेक करने के लिए, उसकी ट्रबल शूटिंग के लिए, उसको प्रॉपर अच्छी तरह से हमारा नेटवर्क रन करे उसके लिए हम जो कमांड यूज करते हैं उनके बारे में आज हम प्रैक्टिकली तौर पर टैप टेन विंडो networking command को हिंदी में आज हम प्रैक्टिकली तौर पर यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं networking command क्या है। networking जानकारी प्राप्त करने के लिए command prompt में जो हम कमांड यूज करते हैं, जिसकी सहायता से हम आईपी एड्रेस या मैक एड्रेस या सर्वर या रूट आदि की जानकारी जो प्राप्त करते हैं वो networking command होती है। अब networking command की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि networking command एक मशीन पर खुले सभी टीसीपी कनेक्शन है यूडीपी की पहचान करने के लिए, उसकी आउटपुट को पूरा करने के लिए, रूटिंग टेबल को प्रॉपर मेंटेन करने के लिए networking कमांडों की आवश्यकता होती है। networking कमांडों का उपयोग मुख्य रूप से सिस्टम की जानकारी प्राप्त करने के लिए, networking की जो समस्या है, ट्रबल शूटिंग है, उनका पता लगाने के लिए और उसको सॉल्यूशन के लिए ये networking command का उपयोग हम करते हैं। आइए देखते हैं tap ten window command. Tracert. Tracert क्या है? tresert का मतलब है रूट को ट्रेस करना। ये ping की ही तरह है, बट ये आपके बट आपके पास किसी भी नेटवर्क की समस्या के निवारण के लिए एक डेटा पैकेट भेजता है, लेकिन ये पैकेट के मार्ग को ट्रैक करता है क्योंकि ये सर्वर टू सर्वर तक जाता है। अब tresert की कमांड को कैसे पूरा करेंगे, कैसे चलाएंगे? विंडो प्लस आर प्रेस किया तो कुछ इस तरह से रन कमांड खुलेगी। CMD टाइप किया, CMD टाइप करते इसको ओके कर देंगे। ओके करते ही कुछ इस तरह से ये इस तरह की विंडो ओपन होगी। इसके बाद में यहाँ पे tresert लिखना है, T R A C E R T, tracert किया और इसको ओके कर दिया। तो उसमें देखिए ये इसकी हाईएस्ट मैक्सिमम होप कितने हैं, क्या मैक्सिमम लोएस्ट टाइम आउट, ये सारी डिटेल इसने इसमें निकाल के दे दी है। यह है tresert की कमांड। पाथिंग क्या है? पाथिंग भी tresert के ही समान है, सिवाय इसके कि यह अधिक जानकारीपूर्ण है। इसे निष्पादित करने में बहुत अधिक समय लगता है। आपके द्वारा दिए गए गंतव्य पर पैकेट भेजने के बाद यह लिए गए मार्ग का विश्लेषण भी करता है और प्रति होप आधार पर पैकेट हानि की कैलकुलेशन करता है। अब इसको कहाँ पे चलाया जाएगा? इसको भी विंडो आर में जाइए, CMD command में जाओ, CMD command में जाएंगे तो उसमें पाथिंग लिख दीजिए, P A T H P I N G, pathing किया तो सारी डिटेल निकल करके सामने आ गई, क्योंकि tresert और पाथिंग लगभग सेम। अब ipconfig, ipconfig थोड़ा इसको छोटा कर देते हैं, साइड में कर देते हैं। ipconfig अक्सर विंडो पर सबसे अधिक उपयोग की जाने वाली networking command के रूप में सामने रूप में यूज किया जाता है। यह न केवल उसके प्रदान की जाने वाली जानकारी के लिए उपयोग होते हैं, बल्कि आप इसे कुछ कार्यों को पूर्ण करने के लिए भी कुछ स्विच के साथ जोड़ भी सकते हैं। ipconfig की जो कमांड है वो भी वहीं चलेगी। CMD में जाइए और ipconfig कर दीजिए, I P C O N F I G slash all. इसमें आपको आपका आईपी एड्रेस, मैक एड्रेस, सारी डिटेल, आप किस आईपी से कनेक्ट है, आपका होस्ट आईपी क्या है, आपका आ, खुद का क्या मैक एड्रेस है, मीडिया डिस्कनेक्ट है, कनेक्टेड है, मोड टाइप कैसा है, आपका होस्ट नेम क्या है, ये सारी डिटेल निकाल करके आपको देगा। एक है गेट मैक, ये एक और बहुत ही सरल कमांड है जो आपके नेटवर्क के इंटरफेस पर मैक का पता करते हैं, गेट मैक। अब गेट मैक का पता करने के लिए भी हमें वहीं विंडो आर में जाना है, रन कमांड में जाना है और गेट मैक कर देना है। G E T M A C get MAC किया, टाइप किया, तो ये हमारा जो फिजिकल एड्रेस, ये मेरा मैक एड्रेस है, तो ये मैक एड्रेस की सारी इंफॉर्मेशन देता है। होस्ट नेम, होस्ट नेम भी वहीं चलेगा। होस्ट नेम क्या है, एक बहुत ही सरल कमांड जो आपके मशीन का होस्ट, आपके जो पीसी है उसका नाम प्रदर्शित करेगा। ये कंट्रोल पैनल सिस्टम रूट में जाने की तुलना में बहुत ही तेज़ है। विंडो आर प्रेस किया, CMD टाइप किया और host name H O S T N A M E और इंटर। अब मेरा जो ये है जो होस्ट नेम है एस आर, एस आर जो पीसी का नाम है वही इसका होस्ट नेम है। Ping, ping command एक प्रॉम्प्ट एप्लीकेशन में प्रयोग के लिए बहुत ही बुनियादी है, लेकिन उपयोगी नेटवर्क की कमांड में से एक है। ये है आपको बताता है कि आपका कंप्यूटर किस गंतव्य स्थान, आईपी पता, किस डोमेन के ना साथ जुड़ा हुआ पहुंच रहा है, और यदि ऐसा होता है तो डेटा को वहां जाने और फिर वापस आने में कितना समय लगेगा, सारी कैलकुलेशन ये करके देता है। विंडो आर में जाइए, विंडो आर में जाते ही और आप सीधा टाइप कीजिए, जैसे सपोज करो ping किया टू पॉइंट, मतलब ping space four dot two dot two dot two, तो इसको मैंने ओके किया है। तो देखो ये ping हो रहा है। Ping का मतलब ये मेरी नेटवर्क कनेक्टिविटी को दिखा रहा है कितना टाइम ड्यूरेशन के साथ में। टी टी एल टाइम ये एक है N C P A dot C P L. इस कमांड एक कमांड है जो उपयोगकर्ता को कंप्यूटर के नेटवर्क एडॉप्टर पर रीडायरेक्ट करता है। यह command prompt और रन कमांड दोनों से काम करता है और विंडो के सभी संस्करणों में विंडो सर्वर 2003, विंडो XP पर भी उपलब्ध है। साथ ही विंडो 12 सहित आज भी यह नए संस्करण के साथ में उपलब्ध है। अब एन पी सी एल कहाँ से यूज होगा? आप सीधे विंडो आर में जाइए और N P N C P A आ चुका है, N C P A dot C P L, इसको इंटर किया तो ये मेरे नेटवर्क कनेक्शन पर पहुंचा दिया। अब यहाँ पर हमें किसी भी ईथरनेट के पोर्ट पर T C P I P की I P change करना है, मैनुअली देना है या D S C P server के थ्रू ऑटोमेटिक उठाना है, वो इस चीज़ के लिए अब यहाँ पे हम जाते हैं, वो बड़े इजीली किया जा सकता है। अभी कोई नेटवर्क ईथरनेट पोर्ट कनेक्ट नहीं है, इसलिए हम उसको जैसे ये ओपन हुआ है तो टी सी पी I P और यहाँ पे हमने इसको क्लिक किया, इसकी प्रॉपर्टी में जाते हैं तो ये अभी मैनुअली आईपी मिल गया। अगर हम इस ऑटोमेटिक लिया है, अगर मैनुअल देंगे तो इसको नीचे क्लिक करेंगे और इसके सारी सेटिंग को हम चेंज करके इसको एज ए स्टैटिक आईपी के रूप में भी हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ये सारी N P C L command के द्वारा होता है। एक होता है T M P. T M P एक टेम्प्रेरी फाइलों को कंप्यूटर को अस्थायी फाइल होती है, उनको हटाने के लिए, कंप्यूटर की स्पीड को बढ़ाने के लिए टेम्प का प्रयोग किया जाता है। अब ये टेम्प की विंडो आर में जाइए और शिफ्ट दबा के हैश और टी ई एम पी और फिर शिफ्ट दबा के हैश किया और ओके कर दो। जितनी भी टेम्परेरी फाइल है वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएंगी। T E M P, sorry T E M P ये आ चुकी हैं। इनको कंट्रोल एल करके सेलेक्ट करके डिलीट किया जा सकता है। एक एफ विज सी पी एल है, जैसे हमारे सी पी सी या लैपटॉप में जो भी एप्लीकेशन है उनको डिलीट करना है या रिमूव करना है, उसके लिए appwiz.cpl है, ये कमांड यूज कर सकते हैं। विंडो आर में जाएंगे, ए डबल पी, ये आ चुकी है appwiz.cpl और इसको क्लिक किया, ओके किया तो हम सीधे कंट्रोल पैनल पर पहुंच गए हैं डायरेक्टली। यहाँ से किसी भी एप्लीकेशन को हम डिलीट या रिमूव या इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। ई आर पी, इसका पता रिजोल्यूशन कैश दिखाने के लिए किया जाता है। इस कमांड का उपयोग कमांड लाइन स्विच के साथ किया जाता है। अब इसको वहीं पे चलाएंगे, विंडो आर, विंडो आर में CMD ओके किया ओके करने के बाद में A R P A R P space A नहीं दिया ए आर पी ये लो इंटरफेस ये हमारा इंटरफेस सारे दिखा दिए हैं इसने। और एक CMD command है CMD command मैंने आपको पहले ही दिखा दिया बार बार CMD विंडो आर्म जाकर के CMD command टाइप करते हैं, जिससे CMD command में ही सारी अंदर ये कमांडें दी गई हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो मैं आशा करता हूँ अच्छा लगा होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks to watch.